तो दिवाली आ रही दिवाली आ रही है और जो हमारे बचपन की यादें हैं, बचपन की यादें ये हैं कि तकरीबन चार पाँच दिन पहले से, त्योहार के चार पाँच दिन पहले से चाहे होली हो, चाहे दिवाली हो तो सप्ताह भर पहले से जो है वो धीमे-धीमे पकवान बनने शुरू हो जाते थे और हम लोग को भी सहयोग करना पड़ता था। मतलब माताजी कहती थी कि तुम लोग को भी सहयोग करना है, है ना? अकेले इतना जूझना मुश्किल होगा। तो हम लोग भी अपने खुशी-खुशी जो है सहयोग करते थे। और जैसे गुझिया बनाना है तो गुझिया बनाना थोड़ा-सा कठिन काम होता था, लंबा काम होता था। तो गुझिया बनाए अपना तो वो जो सूजी का मसाला मसाला रखा रहता था मीठा वाला, तो वो सूजी का मसाला जो है वो थोड़ा-थोड़ा हम लोग खाते भी रहते थे और थोड़ा-थोड़ा जो है गुझिया में डाल के अपना उसको पैक भी करके अपना रखते थे और फिर जो है वो माताजी जो हैं वो उठ कर के अपना उसको उसको तल देती थी। तो गुझिया हो गया, फिर सेब हो गया, एक ठो एक ठो बड़ा भारी वो था जिसमें कि वो बेसन का घोल करके और फिर उसको दबाएँगे तो वो सेब के रूप में जो है वो तेल में गिरेगा, गर्म तेल में और गर्म तेल में जो है वो सेब बनेगा, है ना? तो ये हो गया। इसके अलावा जो है फिर थोड़ा मिक्सचर उक्चर जो है अपना साबूदाना, मूँगफली ये सब जो है, है ना? तलने वाला साबूदाना जो आता है, उसको उसको लेकर के जो है वैसा भी जो है बनता था। फिर कई प्रकार के अन्य दही बड़ा वगैरह बनता था, दही बड़ा बनता था, चोथा चोथा बोलने का मतलब कि वो जो मीठा रंग का परा मीठा जो पराठा होता है, है ना? उसमें किशमिश वगैरह डाल कर के। तो बचपन में उस तरह का उस तरह की यादें हैं कि मने जो है हम लोग घर के लोग मिल कर के जो है अपना बनाते थे और माताजी के साथ जुट करके जो है तो अब उसी में कभी बातचीत भी हुआ, कभी झगड़ा फ़साद भी हुआ, कभी रोहा-रोहट भी हुआ, है ना? कभी ज़्यादा खा लिए तो डाँट पड़ गई, कभी जो है तो ये सब चलता चलता रहता था ये सब। <clears throat> आजकल जैसे जो है मैं देखता हूँ कि जब भी कभी होटल जाता हूँ, जब भी कभी जो ये जो ये जो दूध या द दू- दूध या दही लेने के लिए जब जाते हैं होटल या मट्ठा लेने के लिए, मट्ठा थोड़ा-सा ज़्यादा जो है मैं बड़ा उपभोक्ता हूँ मट्ठा का, छाछ जो आता है पैकेट में। तो उसको लेने के लिए जब भी जाता हूँ तो देखता हूँ कि जो है पूरा जो है भरा पड़ा है, है ना? ब्रांडेड, अनब्रांडेड जो है पूरा मिक्सचर, बिस्कुट और तमाम तरह का गुझिया, हर हर त्योहार में गुझिया जो है आजकल होटल में ही बनता है, होटल में ही रखा रहता है। लेकिन उसमें जो मज़े की बात मुझे जो समझ में आती है वो ये कि गुझिया जो घर में बनता है, है ना? और जो मार्केट में रखा रहता है, वो मार्केट वाला गुझिया जो है ऐसा लगता है कि वो सूखा है, ड्राई है, है ना? उसमें पता नहीं तेल पड़ा है कि नहीं या उसको ओवन में तो नहीं कर दिए हैं, हमको बड़ा डाउट होता है, है ना? तो लेकिन ख़ैर अब ये है कि अ, अगर मान लीजिए कि जिसके पास पैसा होगा तो वो 2-4 गुझिया जो है वो खाएगा लेकिन वो जो घर में बनाने की प्रक्रिया थी वो कहीं न कहीं छूट गई है।
है ना? अब ये जो है कितना बड़ा नुकसान है अ, इसका आकलन मैं भी नहीं कर पाता हूँ, है ना? कि जो पहले जो एक परंपरा थी कि लोग जो हैं घर में अ, जो है साफ-सफाई में सहयोग करते थे और उसके बाद में फिर वो अ, जो प- जो पूड़ी-पकवान बनता था उसमें सहयोग करते थे। कम से कम बच्चे तो अपनी माँ के साथ बैठ कर के जो है वो पकाते ही थे मतलब हर घर की ये कहानी सुनने को मिलती थी। लेकिन अब अब जो है वो सब मार्केट से आ रहा है। अब तो ये भी सुनने में आ रहा है कि कुछ कंपनियाँ जो हैं वो अ, दावा कर रही हैं कि वो 10 मिनट में, आधे घंटे में आपको खाना पहुँचा ही देंगी, है ना? जो भी आप खाना चाहें आपको आधे घंटे में या 10 मिनट के अंदर पहुँचा दिया जाएगा, है ना? तो इसका मतलब ये है कि वो ये चाहती हैं कि अ, पहले पहल जो है वो मने अ, गेहूँ पिसा के आएगा, आटा है, फिर आटा गूँथना है, उसका रोटी बनेगी। तो सिर्फ़ एक रोटी बनाने में जो है इतनी लंबी प्रक्रिया होती थी। लेकिन अब जो है मार्केट जो है टोटली आपके जीवन को घेर लिया है। आपको बाज़ार जो है पूरी तरह से आपके जीवन पर हावी हो गया है। और अब जो है बाज़ार का ये दावा है कि जितने समय में अ, जितने समय में जो है अ अ, आप जो है गेहूँ लेके जाएँगे और मार्केट में उसको पिसाएँगे, फिर वापस लेके आएँगे, फिर उसके बाद में उसका आटा गूँधेंगे और रोटी बनाएँगे और रोटी के बाद फिर भी आपको अचार या जैम या सब्ज़ी की ज़रूरत महसूस होगी या मट्ठा या दही की ज़रूरत महसूस होगी, है ना? उतने देर में तो आप 3 बार जो है वो ऑनलाइन डिलीवरी वाले जो हैं 3 बार आपको खाना खिला देंगे और 3 बार आपका खाना पच भी जाएगा और उसके बाद में जो भी आपको जब टॉयलेट जाना होगा तो वहाँ भी आप हो सकते हैं। तो इतना ज़्यादा जो है एफ़िशिएंट बाज़ार हो गया है और बाज़ार जो है वो पूरी तरह से आपके जीवन पर हावी हो गया है। बाज़ार का हावी होना जो है वो निश्चित तौर पर जो है कुछ लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलता होगा और जो ये कंपनियाँ हैं इनके शेयर के भाव अच्छे बढ़ते होंगे। लेकिन जो एक परिवार <clears throat> एक परिवार जो साथ में आकर के जो है त्योहार मनाता था और त्योहार में जो है साथ में जो है प्रयास करता था, वो जो है कहीं न कहीं छूटते जा रहे हैं। वो कितना बड़ा नुकसान है ये समझ में शायद आज ना आता हो, लेकिन कभी ना कभी इसकी कीमत मालूम पड़ेगी और जब मालूम पड़ेगी तब तक बहुत देर हो चुकी होगी। अ, तो ऐसा होता है, समय बदलता रहता है, है ना? कई बार कई बार जो अपने पास होता है उसकी कीमत हम समझते नहीं हैं और जब वो चला जाता है तब उसकी कीमत समझ में आती है। तो ये कोई नई बात नहीं है, ऐसा पहले भी होता रहा है, आगे भी होता रहेगा, अभी भी हो रहा है। तो अ, बाज़ार का ही जो है गुझिया और बाज़ार का ही जो है सेव और अ, जो है मिठाई और अ, मीठा नमकीन जो है उसको आप लेकर के और अ, उसका पेमेंट करके पेटीएम के ज़रिए अ, आप अगर कर रहे हैं और इसी तरह से त्योहार मना रहे हैं तो मुझे कुछ नहीं कहना है। लेकिन आपका त्योहार और आपका जीवन जो है सुखमय हो ये मैं ज़रूर आपको अ, शुभकामना देना चाहूँगा।